नमस्कार दोस्तों, क्लास एट महारेश्टर स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, चप्न नूबर 10, डिविजन आफ पोलिनोमियल्स, प्रैक्टिस से 10.1, कुश्चन नूबर 8 हमें डिविजन करना है, डिविजन को डिवाइजर से डिवाइड करना है, तो डिविजन आफ पोलिनोमियल्स में, पोलिनोमियल्स को मोनोमियल्स से डिवाइड करना है, यह पोइंट हमने, पिछले वीडियो में पढ़ा है, और उसमें, प्रैक्टिस से 10.1 के, कुश्चन तो अब यह वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरूद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें और बेल आइक उन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं तो हमें क्या करना है, देखें, 21x raised to power 4 को 7x cube से divide करना है, तो इससे पहले भी हमें, यहाँ पर जितने भी terms हैं, उनको variable के descending power के form में लिखना है, descending order में लिखना है, अभी x की power 4, यहाँ पर 2, यहाँ पर 1, तो already यहाँ पर descending power है, मतलब power के descending order में जो dividend है, वो है, तो हमें first term को first term से divide करो, तो 21x raised to power 4, 7x cube से divide करना है, तो हमें जो पहला quotient है, वो मिल जाएगा, तो 7, 3 is 21, x की power 3 है, 3 से power 4 को हम divide करेंगे, तो 4-3 cancel, एक ही power रहेगी x की, तो यहाँ पर 3x रहेगा, तो 3x से divide होगा, अब 3x और 7x cube का अगर हम multiply करते हैं, तो 21x raised to power 4 ही आता है, तो इसके बाद हमें इन दोनों का subtraction करना है, तो यहाँ पर minus करिए, तो यह cancel होगा, अब इन दोनों terms को निचे लिखना है, तो यहाँ पर होगा 0, फिर minus 14x square plus 7x, अब ह होगा क्या देखे, यहाँ पर power 2 है, और यहाँ पर power 3 है, तो greater power से smaller power को divide नहीं होता, यहाँ पर भी one power है, तो one और two, दोनों powers 3 से कम है, तो अब यहाँ पर division stop हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा, तो यहाँ पर जो हुआ, यह है कोशंट, और यहाँ पर जो है, आ गया वो है, remainder, question number 9, 6x raise to power 5, minus 4x raise to power 4, plus 8x cube, plus 2x square को हमें, 2x square से divide करना है, तो हमने यहाँ पर division लिखा है, यहाँ पर diviser, अब जो first term है, 6x raise to power 5, उसे यहाँ की जो first term है, 2x square से divide करना है, तो यहाँ पर होगा, 2, 3, 6, 3, अब x की power यहाँ पर 5 है, x की power 2 है, जब भी हम divide करेंगे, तो यहाँ x 5 times होगा, यहाँ पर 2 times होगा, तो यहाँ का 2 और यहाँ के 5 में जो 2 हैं, वो cancel होगे, तीन रहेंगे, तो 3x cube, यहाँ पर होगा 3x cube, तो 3x cube quotient होगा, अब 3x cube का और 2x square का अगर हम multiplication करते हैं, तो 6x raise to power 5 आता है, तो 2 into 3, 6, x square into x cube, x raise to power 5, अब यहाँ पर हमें subtraction करना होगा, तो इसका sign जो है, वो change होगा, अब यह दोनों cancel हो जाएंगे, क्योंकि plus 6x raise to power 5, minus 6x raise to power 5, अब जो आगे के terms हैं, वोने हमें, minus 4x raise to power 4, plus 8x cube, plus 2x square, अब फिर वोई, first term को first term से divide करिए, तो minus 4x raise to power 4 को, 2x square से divide करना है, तो 2 to the 4, minus 2 होगा, x square में 2x, यहाँ पर 4 में से 2 cancel, minus 2x square, minus 2x square से divide, अब फिर इनका multiplication करेंगे, तो यह यह आएगा, minus 4x raise to power 4, अब sign change करना है, subtraction करना है, तो यहाँ पर इसका sign change करना पड़ेगा, तो minus 4x raise to power 4, plus x raise to power 4, cancel, 8x cube, plus 2x square को नीचे लिखना है, फिर 8x cube को 2x square से divide, अब directly हम divide कर लेते हैं, 8 को 2 से divide करेंगे, तो 2, 4 जा 8, तो यहाँ पर plus होगा, क्योंकि plus divided by plus, plus ही होगा, plus 4, अब यहाँ पर x cube है और यहाँ पर x square है, तो यहाँ पर 2x, यहाँ पर 2 cancel, 1x रहेगा, तो यहाँ पर 4x से divide होगा, तो 4x से 2x square को अगर हम multiply करता है, तो यहाँ पर 8x cube ही आएगा, अब sine change होगा, फिर cancellation होगा, फिर plus 2x square को हमें नीचे लेना है, अब 2x square और यहाँ पर भी 2x square, 2x square को 2x square से अगर divide करना है, तो 1 आएगा, तो 2x square into 1, 2x square, यहाँ पर लेखना 2x square, फिर होगा इनमें subtraction, cancellation, remainder 0, तो remainder 0, और यहाँ पर जो आगया है, वो quotient, next question है, question number 10, 25m raised to power 4 minus 15m cube plus 10m plus 8 को, हमें divide करना है 5m cube से, अब first term को first term से divide करेंगे, तो 25m raised to power 4 divided by 5m cube, 5, 5 is a 25, 5 होगा, यहाँ की power यहाँ पर 4 है, यहाँ पर 3 है, तो 3m cancel होगे, 1m रहेगा 5m, तो 5m into 5m cube, यह होगा 25m raised to power 4, अब इसका sign change होगा, तो यह cancel, अब इन्हें हमें, नीचे लिखना है, minus 15m cube, plus 10m plus 8, फिर first term को, यहाँ पर first term से divide करेंगे, तो यहाँ पर होगा, minus 15m cube को 5m cube से divide, तो minus divide by plus minus, 5, 3, 15, m cube, यहाँ कीब cancel, minus 3, तो यहाँ पर होगा, minus 3, अब minus 3 से, 5m cube को multiply होगा, तो minus 15m cube ही होगा, अब यहाँ पर sign change, तो यह cancellation होगा, अब रहेगा यहाँ पर 10m plus 8, अब यहाँ पर ym की power होगी 1, और यहाँ पर ym की power है 3, तो power 3 से power 1 को divide नहीं होगा, तो इसलिए यहाँ पर division sum up हो जाएगा, यह होगा remainder, और 5m minus 3 होगा quotient, तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, आगे का जो वीडियो होगा, उसमें हम polynomial को binomial से कैसे डियाट करते हैं, वो example हम solve करेंगे, एक question हम solve करेंगे, फिर बकी की जो question है, वो practice 10.2 में दिये गया हैं, वो हम solve करेंगे, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, करेंगे, वो हम गजए आप सकता हैं, झाल बावे लीडियो कि जो में जो करेंगे, झाल झाल